A tangent PQ at a point P of a circle of radius 5 centimeter meets a line through the center O at a point Q so that OQ is equal to 12 centimeter, length of PQ is. तो ये बेसिकली ऑप्शनल क्वेश्चन है, मतलब आपको ऑप्शन दिया गया क्या, A 12 centimetre, B 13 centimetre, C
8.5 centimetre.
D square root 119 centimetre. ठीक है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में बोला गया कि एक सर्किल है, सर्किल के किसी पॉइंट P पर एक टेंजेंट पास हो रही है। ठीक है, ये हमारा सर्किल का सेंटर O होगा, तो इस P पॉइंट से कोई टेंजेंट पास हो रही है PQ, क्या पास हो रही है, PQ। अब अगर हम OQ को मिलाएँ तो हमें बताना है कि ये जो PQ है उसकी डिस्टेंस क्या होगी, जबकि हमें रेडियस दिया गया है 5 सेंटीमीटर और जो हमारे पास OQ है वो दिया गया है 12 सेंटीमीटर। यहाँ पर बेसिकली हम पाइथागोरियन थ्योरम का इस्तेमाल करके PQ की वैल्यू फाइंड करेंगे। So solution, we have a tangent PQ passing through point P having radius 5 centimeter and PQ is equal to 12 centimeter. Okay, by using, by using Pythagoras theorem, by using Pythagoras theorem. अब पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, देखो पाइथागोरस थ्योरम कहता है हाइपोटेनियस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो हाइपोटेनियस यहाँ पर OQ है, OQ का स्क्वायर, बेस है PQ का स्क्वायर और प्लस परपेंडिकुलर है OP का स्क्वायर। ठीक है, सो फार्मूला यूज करेंगे, OQ square is equal to PQ square plus OP square. Okay, लेकिन हमें फाइंड क्या करना है, हमें तो PQ फाइंड करना है, तो OQ को उधर सेंड कर लेंगे तो ये हो जाएगा PQ square is equal to OQ square minus OP square. OQ हमारे पास दिया गया है 12, 12 स्क्वायर माइनस OP हमारे पास दिया गया है 5 का square, 12 square 144 minus 5 square 25। So when we subtract we find 14 minus 5 become 9, Three minus two become one one P Q square. Okay, तो देखो जब हमें पी क्यू की वैल्यू फाइंड करनी है तो स्क्वायर यहाँ से रिमूव करेंगे और इधर स्क्वायर रूट लगा देंगे, तो हमारा आंसर यहाँ से कितना आ जाएगा, स्क्वायर रूट 119 सेंटीमीटर। तो यहाँ से देखो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से क्या राइट करेंगे, so option D square root 119, ठीक है, और ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।